नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का UPSC पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज एक बेहद रोचक खबर में, और वो रोचक खबर है Aurangabad का नया नाम Sambhajinagar, क्या ये सही है? और दूसरी महत्वपूर्ण बात कि क्या है Aurangabad का इतिहास। ये दोनों बातें आज के इस सेशन में आप लोगों को जानने को मिलेंगी कि Aurangabad का इतिहास क्या है, क्योंकि वर्तमान में जो वर्तमान में maharashtra के अंदर सरकार है महाविकास अघाड़ी दल की, वहां पर ऐसा क्या हो रहा है कि शिवसेना और कांग्रेस आमने सामने हैं। क्या ये पॉलिटिक्स हमारे विषय का पात्र है? लेकिन इससे ज्यादा जानना यह जरूरी है कि क्या वाकई में Sambhajinagar या फिर Aurangabad ये अपने आप में परीक्षा उपयोगी है। मेरे प्यारे साथियों, आज के सेशन में आप जान जाएंगे कि इसका इतिहास कितना महत्वपूर्ण है। हम आपको इस इतिहास को एंशिएंट इंडिया से लेकर के वर्तमान समय तक बताने के लिए आज के इस सेशन में आपके साथ हैं। तो शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। शुरुआत में ही हमेशा की तरह आपको बता दें कि किस प्रकार से यह सुर्खियों में बना हुआ है। Aurangabad to be renamed as Sambhajinagar, ये न्यूज चल रही है। हाल ही में कुछ ऐसी जगह पर हुआ है इंसिडेंट कि शिवसेना ने कुछ ऑफिशियल लेटर्स में नाम यूज कर लिया Sambhajinagar. अब तक ऐसा होता आया था कि शिवसेना का जो मुखपत्र है सामना, उस सामना नामक अखबार में वो लोग Aurangabad का नाम Sambhajinagar ही यूज किया करते थे। तो क्या है इसके पीछे की कहानी, तो मैं आपको ये पूरी कहानी सुनाऊं इससे पहले मैं आपको थोड़ा इतिहास में लेके चलता हूं, जहां से आपका प्लेटफॉर्म बनेगा, इसको जानने की जिज्ञासा बढ़ेगी और तब जाकर के आपको आज वर्तमान में इसका महत्व समझ में आएगा। एक एक करके सारी बातों को हम बारीकी से छोटे से सेशन में समझने का प्रयास करते हैं, लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात रेफरल कोड से संबंधित। मेरे प्यारे साथियों, Unacademy लाया है आप लोगों के लिए तमाम प्रकार के कोर्सेज 10% डिस्काउंट के साथ में। आप एक बार के लिए अगर रेफरल कोड अंकित 10 यूज करते हैं तो Unacademy पर उपस्थित UPSC, SSC, banking, defence services, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हो उन सभी एग्जाम्स में 10% का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। मेरे प्यारे साथियों, शुरू करते हैं आज के सेशन को। जैसा कि आपके सामने एक मैप दिखाई दे रहा है, इस मैप में आपको maharashtra का फिजिकल डिवीजन दिखाई दे रहा है। फिजिकल डिवीजन में यहां प्रमुख क्षेत्रों में कोंकण, मराठवाड़ा, खानदेश, देश और विदर्भ रीजन दिखाई दे रहा है। इस रीजन में अगर आप ध्यान से देखें तो इस पर्पल कलर में आपको जो क्षेत्र दिखाई दे रहा है, यह क्षेत्र जाना जाता है मराठवाड़ा के नाम से। मेरे प्यारे साथियों, मराठवाड़ा में ही वर्तमान Aurangabad स्थित है। तो ये तो हमने बताया क्षेत्रीय आधार पर यह कहां स्थित है। बात की जाए मराठवाड़ा की, जहां पर 10 जिले स्थित हैं, उन 10 जिलों में एक Aurangabad है, लेकिन चूंकि पूरा क्षेत्र मराठवाड़ा के नाम से जाना जाता है तो थोड़ा मराठवाड़ा का महत्व भी हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, मराठवाड़ा ये वाला जो क्षेत्र है ये once upon a time Nizam of Hyderabad का क्षेत्र हुआ करता था। maharashtra बनने से पूर्व यह क्षेत्र हैदराबाद में ही हुआ करता था। 1960 में यह क्षेत्र maharashtra का हिस्सा बना जब रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट हुआ था। मेरे प्यारे साथियों, 1960 में मराठवाड़ा आपके हैदराबाद से maharashtra में शामिल किया गया था। वर्तमान में इकोनॉमिक रीजन पर यहां पर 8 डिस्ट्रिक्ट कंसीडर की जाती हैं जो कि केवल एग्रीकल्चर के ऊपर बेस्ड हैं। एक और बात आप यहां पर जानना चाहेंगे और वो ये है कि इस पूरे क्षेत्र के अंदर ड्रॉट की यानी कि यहां पर सूखे की बहुत ज्यादा संभावनाएं देखी जाती हैं। यहां पर ऑलमोस्ट हर डिस्ट्रिक्ट जल की कमी का सामना करती है और यहां पर सूखे की संभावनाएं आए दिन बनी रहती हैं। अगर आपको चौंकाने वाले आंकड़ों से बात की जाए तो यहां पर एक जिला है वहां पर जिसका नाम है बीड़ नामक जिला। उस बीड़ नामक जिले में लास्ट 4 साल में 4124 लोगों ने, किसानों ने आत्महत्या कर ली सूखे की समस्याओं से जूझते हुए। यहां पर जो जिले स्थित हैं उसमें उस्मानाबाद, बीड़, लातूर और परभनी, हिंगोली, ये वो क्षेत्र हैं जो कि सामान्यतया एग्रीकल्चर के मामले में सूखेग्रस्त कंसीडर किए जाते हैं। यहां पर इंडस्ट्रीज की कमी है, लेकिन फिर भी Aurangabad as a industrial area वर्तमान में डेवलप हो रहा है। यह है इसका आप लोगों के सामने रीजनल क्लासिफिकेशन। प्रशासनिक दृष्टि से अगर बात की जाए तो aurangabad में aurangabad डिवीजन कंसीडर किया जाता है। यहां पर aurangabad, जालना, बीड़, उस्मानाबाद, लातूर, नांदेड़ और हिंगोली ये प्रमुख जिले यहां पर aurangabad डिवीजन में स्थित हैं। maharashtra के अंदर 6 एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन स्थित हैं। अगर हम गूगल मैप पर बात करें कि aurangabad कहां स्थित है तो मेरे प्यारे साथियों, इस दृष्टि से अगर आप देखें, गूगल सर्च इंजन पर जब आप इसे ढूंढेंगे तो aurangabad जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको कुछ लैंडमार्क लोकेशंस दिखाई देंगी, जिनमें से एक है aurangabad में स्थित गुफाएं, अजंता एलोरा की गुफाएं। दूसरा, जब आप इसको और ध्यान से ढूंढते हैं तो यहीं पर आपको दिखाई देता है बीवी का मकबरा। ये काफी प्रसिद्ध इमारतें हैं। मेरे प्यारे साथियों, यदि मैं आप लोगों को यहां इन्हें फोटो के माध्यम से दिखाऊं तो देखने से प्रतीत होता है कि aurangabad में स्थित ये जो मस्जिद जैसी मीनार दिख रही है, ये मीनार जैसी जो आकृति दिखाई दे रही है, ये समतुल्य लगती है ताजमहल के। आप बिल्कुल सही पहचान रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, औरंगजेब ने अपनी पत्नी दिलरास बानू बेगम की याद में ताजमहल की फूहड़ प्रतिकृति यानी कि एकदम भद्दी रेप्लिका बनाई थी, जिसे हम लोग बीवी के मकबरे के नाम से जानते हैं। इस आकृति को मेरे प्यारे साथियों बीवी का मकबरा कहा जाता है और औरंगजेब ने अपनी पत्नी दिलरास बानू बेगम के लिए इसका निर्माण किया था।
यहीं पर विश्वविख्यात यूनेस्को विश्व इमारतों में आपके सामने ये जो दिखाई दे रही हैं, ये है मेरे प्यारे साथियों एलोरा के अंदर स्थित कैलाशनाथ टेंपल। बात की जाए मेरे प्यारे साथियों अजंता की, तो अजंता और एलोरा एक दूसरे से काफी दूरी पर स्थित है, लेकिन है एक ही स्थान पर। तो यहां पर ही मेरे प्यारे साथियों यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में निर्मित अजंता की गुफाएं हैं। ये अजंता की गुफाएं चूंकि पहाड़ों को काटकर बनाई गई हैं, इसलिए इन्हें रॉक कट आर्किटेक्चर कहते हैं। यहां पर सामान्यतया बौद्ध भिक्षु रुका करते थे। अगर आप इन पर्वतों को ध्यान से देखें तो इनमें रहने के स्थान आपको दिखाई देंगे, जहां पर सामान्यतया बौद्ध भिक्षु आवागमन के मार्ग में रुका करते थे। इन्हें सामान्यतया चैत्य और विहारा के नाम से जाना जाता है। मेरे प्यारे साथियों, अगर आप इसे देखें तो ये काफी लगभग 50 से 60 किलोमीटर की दूरी पर अजंता एलोरा एक दूसरे से डिफरेंट हैं। और मेरे प्यारे साथियों, अगर मैं भारत के मैप में यूनेस्को की विश्व धरोहर दिखाऊं तो maharashtra में प्रमुख धरोहरों के अंदर ये अजंता एलोरा की धरोहर आती हैं। और मैं आपको इसे मैप में भारत में स्थित जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज है, इस बहाने आपको ये दिखा सकता हूं। अर्थात हमारे लिए वर्तमान परिप्रेक्ष्य में चाहे बीवी का मकबरा हो या अजंता एलोरा की गुफाएं हो, इस नाम से aurangabad का नाम पढ़ना बहुत महत्वपूर्ण रहता है। ऐतिहासिक दृष्टि से अब चलते हैं बात करने के लिए, क्या रहा है aurangabad का इतिहास, आइए जानते हैं। मेरे प्यारे साथियों, बात है सातवाहन डायनेस्टी की। जब सातवाहन डायनेस्टी पहली सेंचुरी से लेकर के सेकंड सेंचुरी के बीच यहां हुआ करती थी, तो यही aurangabad वाला स्थान एंशिएंट इंडिया में पाइथन के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? पाइथन के नाम से। और कृपया करके इन सब बातों को लिख लें, याद कर लें, क्योंकि aurangabad इस समय डिबेट में है, चर्चा में है, तो उससे संबंधित सवाल आपसे परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। तो सातवाहन डायनेस्टी में इस स्थान को पाइथन के नाम से जाना जाता था। समय आगे बढ़ता चला गया और यही पाइथन आज के समय में aurangabad की एक तहसील के रूप में जाना जाता है। तो जो आज का वर्तमान aurangabad है, वहां पर पाइथन नामक एक तहसील उपस्थित होती है। एडमिनिस्ट्रेटिव इकाइयों में aurangabad के अंदर और भी बहुत सारी तहसीलें हैं, उनमें पाइथन नामक तहसील aurangabad के शहर के जस्ट नजदीक स्थित है। तो यानी कि ऐतिहासिक काल से चला आ रहा पाइथन आज भी स्थित है। बात करें आज के समय की, तो मेरे प्यारे साथियों, जब हम एंशिएंट इंडिया से मिडाइवल इंडिया की तरफ बढ़ते हैं, तो मिडाइवल से पूर्व भी, लेकिन एक प्रकार से कहा जाए तो पोस्ट एंशिएंट काल में बात है 1200 एडी के आसपास की। तो मेरे प्यारे साथियों, यहां पर यादवाज का कार्यकाल हुआ करता था, यादव डायनेस्टीज यहां हुआ करती थी। थोड़ा अगर और हम बात करें आगे चलते हुए, तो ये जब हम मिडाइवल एरा में पहुंचते हैं, सल्तनत काल की जब हम बात करते हैं, तो मेरे प्यारे साथियों, यह सल्तनत काल बहुत ज्यादा विख्यात है। अब्दुल, ये जो आपके खिलजी था, अलाउद्दीन खिलजी था, उसका जो दक्कन साम्राज्य था उसके लिए यह काफी ज्यादा फेमस था। आपको याद होना चाहिए मेरे प्यारे साथियों, अलाउद्दीन खिलजी का एक दास हुआ करता था जिसका नाम था गफूर। तो वो जो अब जो अब जो गफूर था उसने मेरे प्यारे साथियों क्या किया था, मलिक कफूर ने जो दक्कन साम्राज्य पर अलाउद्दीन खिलजी के लिए दक्कन विजय अभियान चलाया था, उस दक्कन विजय अभियान में देवगिरी नामक स्थान पर उसने दक्कन में कब्जा किया था। वही देवगिरी वर्तमान में, मतलब देवगिरी अलाउद्दीन खिलजी के कारण दौलताबाद नाम से जाना जाने लगा। देखिए ध्यान से समझिएगा, आप चर्चा कर रहे हैं aurangabad की, लेकिन एंशिएंट में यह पाइथन था, समय बढ़ता चला गया, ये अब दौलताबाग हो गया है। दौलताबाग से ये जस्ट पहले देवगिरी के नाम से था। तो जब मलिक कफूर ने यहां आक्रमण किया अलाउद्दीन खिलजी के कहने पर कि जाओ और दक्कन का साम्राज्य मेरे लिए जीत कर लाओ, तो उस समय यही देवगिरी दौलताबाग के नाम से जाना गया। यही है आज का aurangabad. दौलताबाग के जस्ट दक्षिण में स्थित है वारंगल। यह वारंगल वो स्थान है साथियों जहां से यही मलिक कफूर अलाउद्दीन खिलजी के लिए भारत का सबसे कीमती हीरा, जिसको आप कोहिनूर हीरे के नाम से जानते हैं, वो यहां से लेकर चला गया था। तो यहां से यानी कि एक प्रकार से अगर आप जाने तो ये वो क्षेत्र है जो देवगिरी का हुआ करता था। जब तक अलाउद्दीन खिलजी ने यहां आक्रमण नहीं किया था तब तक यहां यादवों का शासन था, और यादवों ने देवगिरी के बाद में ये जो पूरा क्षेत्र है ये इस प्रकार से दौलताबाग और वारंगल के नाम से पहुंचता गया। अब यहां से थोड़ा आगे का समय बढ़ता है, जब अलाउद्दीन खिलजी के बाद में तुगलकों का शासन आता है तो मोहम्मद बिन तुगलक के इस नाम, मतलब जब मोहम्मद बिन तुगलक का जब शासन था तो उसने अपनी राजधानी को, अगर आपने इतिहास में पढ़ा है तो ये दिल्ली का जो नक्शा है, इसने अपनी राजधानी को मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से विस्थापित करके दौलताबाग, जिसे आप देवगिरी के नाम से भी जानते हैं, हाल ही में मैंने आपको बताया कि मलिक कफूर जो था उसने अलाउद्दीन खिलजी के कहने पर देवगिरी को दौलताबाग में बदल दिया था। तो मेरे प्यारे साथियों, अलाउद्दीन खिलजी के बाद में जब तुगलक आए तो उन तुगलकों ने अपनी राजधानी को दिल्ली से शिफ्ट करके कहां कर दिया था, देवगिरी, that is Daulatabad कर दिया था। तो आप ये याद रख सकते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी के समय भी, यह खिलजी के बाद में मोहम्मद बिन तुगलक के समय भी यह ऐतिहासिक रूप से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहा है। सवाल पूछा जाता है कि तुगलकों ने ऐसा क्यों किया था, तो कहते हैं कि तुगलकों ने ऐसा काम आक्रमणों से, मंगोलों के आक्रमण से बचने के लिए किया था। ऐतिहासिक रूप से यह बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, आप इसे याद रख सकते हैं। अब अगर हम बात करें उससे आगे के काल में क्या हुआ, बात है मेरे प्यारे साथियों 1499 की, तो 1499 एडी में, यानी कि वर्तमान कार्यकाल में जो एडी चल रहा है, अभी हम 2021 एडी में हैं, तो मेरे प्यारे साथियों 1499 एडी के अंदर दौलताबाग जो है वो अहमदनगर एम्पायर का हिस्सा हो गया। साउथ में कुल मिलाकर के पांच एम्पायर बने थे, जिनमें से एक था अहमदनगर, दूसरा था भिंडर, तीसरा था बीजापुर, चौथा था विजयनगर और पांचवा था गोलकोंडा। तो मेरे प्यारे साथियों aurangabad 1499 में अहमदनगर एम्पायर का हिस्सा हो गया। अहमदनगर एम्पायर में ही ये रहा, लेकिन उसके बाद में अब यहां से एक नए दास की एंट्री होती है। देखिए, मलिक कफूर उसका जो अलाउद्दीन खिलजी था उसका दास था। अब यहां पर मेरे प्यारे साथियों मुगलों के साथ भी एक दास आया था जिसका नाम था मलिक अंबर। याद रख लीजिएगा, दूसरा दास की आप चिंता कर रहे हैं, अब चर्चा कर रहे हैं। मलिक अंबर मुगलों के लिए मेरे प्यारे साथियों दक्कन के अभियान पर आया था और उसने दक्कन के अभियान पर आकर के इस अहमदनगर पर अपना कब्जा स्थापित कर लिया था। और यहां आकर के उसने इस अफ्रीकन, अब ये था कौन, अगर आपसे पूछा जाए कि ये मलिक अंबर कौन था, तो मेरे प्यारे साथियों ये भी एक दास था जिसे मुगल अपने साथ में इथोपिया से खरीद कर लाए थे। इथोपिया कहां पर है? अफ्रीका में है। कहते हैं कि इस मलिक अंबर को मल्टीपल टाइम बेचा गया था, लेकिन ये लास्ट में पहुंचते पहुंचते अपने आप में एक बहुत बड़ा ताकतवर नेता और एक सेनापति हो गया, जिसने कि अहमदनगर दक्कन विजय अभियान में जीता था और जीत करके aurangabad को अपनी राजधानी में बदला और इस जगह का नाम रख दिया खड़की। इस जगह का नाम रख दिया खड़की। तो यह बात कब की है? 1610 की है। अब आप पूछेंगे क्यों पढ़ रहे हैं हम इस बात को, क्योंकि वर्तमान वाला जो नाम है जिसे आप aurangabad कहते हैं, जो औरंगजेब के नाम पर पड़ा था, उसकी एंट्री होने ही वाली है। आप 1610 तक पहुंच चुके हैं। मलिक अंबर ने इस जगह का नाम बदल करके खड़की रख दिया है। आप इस बात को याद रख लें। तो याद रखें यह कहां से आया हुआ था? यह स्लेव मलिक अंबर था जो अफ्रीका का स्लेव था, जिसने आकर के मुगल्स के लिए दक्कन अभियान किया था। और यहां आकर के इसने क्या किया था मेरे प्यारे साथियों, अहमदनगर को जीत करके वहां अपनी राजधानी जो बसाई वो aurangabad में बसाई थी। अब 1610 तक हम आ चुके हैं। 1610 तक जब हम आते हैं तो अब मुगलों के साम्राज्य के पैरेलल ही एक और पीढ़ी पैदा होती है, एक और सल्तनत चलना प्रारंभ होती है जिसे हम मराठा किंगडम कहते हैं। मराठाओं के छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म मेरे प्यारे साथियों, जन्म के बाद जो सत्ता रही इनकी, जिसमें इन्होंने एक छत्र मराठवाड़ा मराठ क्षेत्र में अपना जो क्षेत्र स्थापित किया, मेरे प्यारे साथियों 1674 से 1680 के बीच में शिवाजी महाराज का जो कार्यकाल है वो रहा। शिवाजी महाराज के सबसे बड़े पुत्र थे संभाजी महाराज, जिनके कारण आज हम इस चीज को पढ़ रहे हैं। तो सबसे बड़े पुत्र थे जिनका नाम था संभाजी महाराज, जो कि छत्रपति जी के पुत्र थे। अब यहां से आगे हम इस घटना को बताना प्रारंभ करते हैं कि क्या है aurangabad का इतिहास, साथ में संभाजी महाराज की बात। मेरे प्यारे साथियों, संभाजी महाराज जिन्होंने औरंगजेब की नींद उड़ा दी थी, औरंगजेब कहां से आ गया, आइए अब मैं आपको वो बताता हूं। मेरे प्यारे साथियों, असल में मुगल काल में जब आप आगे बढ़ते चले जाते हैं तो शाहजहां का बेटा था औरंगजेब। शाहजहां ने दक्कन में गवर्नर बना के नियुक्त किया था औरंगजेब को कि तुम जाओ और दक्कन क्षेत्र पर एक गवर्नर का पद, एक वायसराय का पद निभाओ और वहां जाकर के सभी क्षेत्रों के ऊपर अपना नियंत्रण रखो। उसने 1650 के बाद के कार्यकाल में इस स्थान का नाम बदल करके, खड़िग का नाम बदल करके क्या कर दिया था, अपने नाम पर aurangabad कर दिया था। किसने?
औरंगजेब ने कर दिया था। इवन ये कहते हैं कि औरंगजेब का अंतिम समय भी aurangabad में ही बीता था और चूंकि ये दक्कन विजय पर ही आया हुआ था, मराठाओं को ही कंट्रोल करने आया हुआ था, तो ये अपने अंतिम समय की राजधानी aurangabad ही रखा हुआ था। लेकिन कहते हैं कि इसके अंतकाल में इसे बहुत ज्यादा जो परेशान किया था, जब aurangabad बनने वाला था उससे aurangabad तो गवर्नर काल में ही बन गया था, लेकिन शाहजहां को जब औरंगजेब ने कैद में डलवा दिया और खुद दिल्ली के तख्त पर आकर के बैठ गया, तब जाकर के कहानी शुरू होती है पूरी तरह से मराठाओं के दमन की। औरंगजेब ने शिवाजी महाराज को कैद में ले लिया, उनके बच्चे यानी संभाजी महाराज को भी कैद में ले लिया। शिवाजी उसकी कैद से भाग लिए, संभाजी भी बच करके निकल लिए और aurangabad में मराठाओं को कंट्रोल करने के लिए दक्कन के यात्रा पर औरंगजेब दिल्ली से चला आया और इसने यहां आकर के मेरे प्यारे साथियों सर्वप्रथम संभाजी महाराज को गिरफ्तार कर लिया। संभाजी महाराज को धर्म परिवर्तन के लिए बहुत ज्यादा, बहुत मतलब बहुत तरीके से धर्म परिवर्तन के लिए मेरे प्यारे साथियों इनके ऊपर जोर डाला गया और जब जोर इनके ऊपर धर्म परिवर्तन के लिए डाला गया तो फिर यहां पर एक बहुत ही बड़ा इंसिडेंट आता है जो कि एक यूरोपियन इतिहासकार डेनिस किनकैड ने कहा है और यह कहा है कि औरंगजेब ने अपने मराठा अभियान में जब दक्कन का अभियान किया था तो इसने अपने यहां पर संभाजी महाराज को धर्म बदलने के लिए इस्लाम कबूलने का हुक्म दिया था। जब उन्होंने इस्लाम कबूलने से इनकार कर दिया तो उन्हें बुरी तरह पीटा गया। जब उन्होंने पीटने के बाद भी धर्म नहीं कबूला तो इनकी जबान खींच ली गई। जब जबान खींच ली गई, ये वच-, ये शब्द किसके हैं? डेनिस किडमैन, एक यूरोपियन इतिहासकार है। जब इनकी जबान खींच ली गई तब भी इन्होंने यह कहा औरंगजेब से कि एक बार लिखने का मुझे लेटर पेपर दो। जब औरंगजेब ने इन्हें लिखने का पत्र सौंपा तो भाई इन्होंने उस पर लिखा कि अगर ये अपनी बेटी भी दे तो भी मैं धर्म परिवर्तित नहीं करूंगा। यह कहना है डेनिस किनकैड का, जिसके आधार पर औरंगजेब ने संभाजी महाराज की हत्या कर दी। तो यहां से निकल करके आती है आज की जो व्याख्या है वो है Sambhajinagar क्यों कहा जाए। तो संभाजी का अपने धड़ के प्रति, अपने, अपने धरती के प्रति जो दृढ़ता थी, जो मुगल आक्रांताओं से बचने के लिए धर्मपरायणता थी, उसको लेकर के आज maharashtra की पॉलिटिक्स क्यों गर्मा रही है। अब चलते हैं सीधे वर्तमान में। मेरे प्यारे साथियों, जब हम वर्तमान में पहुंचते हैं तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा, देश की आजादी के बाद में aurangabad हैदराबाद की निजामत के अधीन आ गया। तो मेरे प्यारे साथियों, यह हैदराबाद का हिस्सा रहा। 1948 तक यह हैदराबाद का ही हिस्सा रहा। फिर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन में चलते चलते 1960 में जाकर के aurangabad maharashtra का हिस्सा बना, जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन हुआ तब। लेकिन बड़ा सवाल बनता है, अब वर्तमान में ये सारी बातें क्यों हो रही हैं?
इसके पीछे का कारण क्या है? आप लोगों ने महाविकास अघाड़ी दल का नाम सुना होगा, एमवीए। ये वर्तमान में मेरे प्यारे साथियों maharashtra के अंदर सत्ता में सत्तारूढ़ पार्टी है। ये तीन मेजर पार्टियों का गठबंधन है। महाराष्ट्र विकास अघाड़ी दल जो है ये तीन महत्वपूर्ण पार्टियों का गठबंधन है। इनमें से एक है शिवसेना, एक है नेशनल एनसीपी, तीसरी है कांग्रेस। इन तीनों का मेरे प्यारे साथियों संयुक्त रूप से वर्तमान में maharashtra में सरकार चल रहा है। इस सरकार की बात तो अब हुई है, लेकिन वंस अपॉन ए टाइम जब बाला साहेब ठाकरे मुंबई और पुणे वाले क्षेत्र में पूरी तरह से मुंबई के अंदर और पुणे वाले क्षेत्र में अपनी शिवसेना का प्रभुत्व जमा रहे थे, तो 1980 के दशक में मुंबई और पुणे के अतिरिक्त शिवसेना को जहां सरकार बनाने का मौका मिला वो aurangabad ही था। यानी कि स्थानीय निकाय चुनाव मुंबई से बाहर कहीं जाकर के अगर शिवसेना ने जीता तो वो aurangabad ही था। उस समय पर बाला साहेब ठाकरे ने, जो वर्तमान में दिवंगत हो चुके हैं, इन्होंने aurangabad का नाम बदल करके Sambhajinagar रखने का प्रस्ताव दिया था। कहा था कि अगर हमारी सरकार बनती है तो इस जगह का नाम बदल करके 1988 में यह घोषणा की गई थी बाला साहेब ठाकरे के द्वारा कि हम इसका नाम बदल करके Sambhajinagar कर देंगे। तो देखिए, आप पुरातन काल से लेकर के वर्तमान काल की तरफ बढ़ रहे हैं। 1988 में सब बाला साहेब ठाकरे ने इसका नाम बदलकर Sambhajinagar करने की बात करी। तब से लेकर के आज तक इसको लेकर सियासी बयानबाजी चल रही है। इस सियासी बयानबाजी में एक बार aurangabad नगर निगम के द्वारा उन्नीस सौ पचानवे में इसका नाम बदलने का प्रस्ताव भी लाया गया, लेकिन वह प्रस्ताव मान्य नहीं हो सका। इसके बाद में एक बार सीएम मनोहर जोशी के नेतृत्व में भी शिवसेना की सरकार बनी थी, तब भी aurangabad का नाम बदलकर Sambhajinagar करने का प्रस्ताव आया, लेकिन वो भी पास ना हो पाया, क्योंकि उसके बाद में उस समय पर जो वहां के तत्कालीन नेता थे वो वहां पर जो aurangabad की अगर मैं डेमोग्राफी की बात करूं तो वहां 50% वर्तमान में हिंदू हैं, लगभग 30% वहां मुस्लिम हैं। वहां का एक सांसद जो थे वो मुस्लिम थे और उन्होंने इस नाम को बदलने के प्रति हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपनी तरफ से रिट दायर की थी और जवाब तलब करते करते वो रिट के कारण वो जो है पूरी तरह से क्या नहीं हो पाई, ये कार्य पूरा नहीं हो पाया था। तो मेरे प्यारे साथियों, फिर क्या होता है, तब से लेकर के आज तक ये शिवसेना के लिए बाला साहेब ठाकरे के सपने को पूरा करने जैसा है। वहीं अन्य पार्टियों द्वारा, क्योंकि वर्तमान में रूलिंग जो पार्टी है वहां पर एमपी जिसका है वो है एआईएम एमआईएम का, और इसी प्रकार से एनसीपी और कांग्रेस के भी वहां पर कभी-कभी पर सांसद बनते रहे हैं। ऐसी स्थिति में अपने ही गठबंधन के अंदर शिवसेना प्रतिरोध झेल रही है इस बात का कि वहां पर maharashtra के द्वारा जो सरकार चल रही है, सत्तारूढ़ सरकार जो है, उसमें शिवसेना तो आज भी उसका नाम बदल करके Sambhajinagar रखना चाहती है, वहीं कांग्रेस चाहती है कि इस वजह से देश का सेक्युलर कैरेक्टर बिगड़ जाएगा, उस क्षेत्र का जो ऐतिहासिक महत्व है वो बिगड़ जाएगा। इसको लेकर के वर्तमान में maharashtra में काफी विवाद चल रहा है। उम्मीद है आप सभी साथियों को इतिहास से लेकर के वर्तमान तक की सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर आपको यह बात अच्छे से समझ में आ गई हो तो सेशन को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। मेरे प्यारे साथियों, आप लोगों के लिए मेरे द्वारा Unacademy पर रोजाना इंडियन पॉलिटी बाय लक्ष्मीकांत की फ्री क्लासेस ली जा रही हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल में Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है और नाम सर्च करना है Ankit Avasthi. जब रेफरल कोड पूछा जाए तो अंकित टेन आपको रेफरल कोड रख करके क्लास में एंट्री करनी है। सुबह सवा दस बजे कल, यानी कि आठ, यानी सॉरी आज आठ जनवरी को मेरे प्यारे साथियों, आज का टाइटल गवर्नर होने वाला है, तो आप इसे मेरे प्यारे साथियों याद कर लें। अंकित टेन है मेरा रेफरल कोड मेरे द्वारा। और Unacademy पर Unacademy राइज नामक एक प्रतियोगिता चल रही है सुबह साढ़े आठ बजे, जिसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सुबह दोपहर बारह बजे मेरे प्यारे साथियों रोजाना द हिंदू न्यूज़पेपर का एनालिसिस Unacademy पर एकदम free of cost, special class, free PDF सबके साथ में होता है। इसके लिए आपको मोबाइल में लर्निंग एप्लीकेशन Unacademy डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।